नमस्कार दोस्तों, जय मां भद्रकाली, जय मां दुर्गा। तो तुला राशि वालों, हे भगवान, ये क्या हो गया? इसकी तो हमने कभी कल्पना भी नहीं करी थी बेटा। आने वाले अगले 24 घंटे में तुम्हारे जीवन में कई सारे बदलाव, कई सारे उतार चढ़ाव लेकर आने वाले हैं। बेटा, हम जानते हैं जिंदगी ने तुम्हें कई बार बहुत दुख दिए हैं। बेटा, जब भी तुमने जीवन में मेहनत करने की कोशिश करी है, जिंदगी ने तुम्हें कदम कदम पर बार बार धोखा दिया है, लेकिन तुमने कभी पीछे मुड़कर नहीं देखा, तुमने कभी हार नहीं मानी, तुम कभी डरे नहीं, भेज नहीं, हमेशा लड़ते रहे और मुश्किलों का सामना करते रहे। और बेटा, तुम्हारे इसी साहस का फल और तुम्हें प्राप्त होने वाला है। कितने सालों से तुमने जो मेहनत करी थी, अब तुम्हें उसका फल मिलेगा। तुम देखोगे कि यह जो आने वाले अगले 24 घंटे हैं, इन 24 घंटे में परमपिता परमेश्वर की कृपा, उनका आशीर्वाद तुम्हारे ऊपर बनने वाला है। तुम जिस भी काम को करने के लिए अपने कदम आगे बढ़ाओगे, तुम जिस भी काम को करने जाओगे, तुम्हारे सारे काम बिना किसी मुसीबत के पूरे हो जाएंगे। तुम्हारे जीवन में ढेर सारी खुशियां आ जाएंगी। साथ ही साथ बेटा, मैं तुम्हें बता दूं कि यह 24 घंटे तुम्हारे जीवन में नई शुरुआत करने के लिए भी बहुत ही सरदार रहने वाले हैं। यदि तुम खुद का व्यापार या कारोबार शुरू करने की सोच रहे हो, विचार कर रहे हो, तो इस समय तुम वह निर्णय ले सकते हो। तुम्हारे द्वारा लिया गया फैसला तुम्हें बहुत ही अच्छे परिणाम प्राप्त कराएगा। लेकिन तुम बस इतना ध्यान रखना कि आज की इस वीडियो में हमने आपको आपके तीन सबसे बड़े दुश्मनों के नाम बता दिए हैं। बेटा, तीन ऐसे लोग हैं तुम्हारे जीवन में जो बार बार कदम कदम पर तुम्हें धोखा देते हैं, तुम्हारी अच्छाइयों का गलत फायदा उठाते हैं और इन्हीं लोगों के कारण तुम्हारे जीवन में इतनी सारी मुश्किलें आती हैं, इतनी सारी मुसीबत आती है। बेटा, आज हम उन दुश्मनों का पर्दाफाश कर देंगे। आप बस अंत तक ध्यान से इस वीडियो को देख लेना, अंत तक हमारे साथ बने रहना, क्योंकि आज का यह जो सच है, ये कोई छोटा मोटा सच नहीं है। पूरी सच्चाई सुनकर तुम्हारी आंखों से भी आंसू निकलने लगेंगे। बेटा, सर्वप्रथम वीडियो की शुरुआत करने से पहले जितने भी हनुमान जी महाराज के सच्चे भक्त हैं, वह अभी के अभी इस वीडियो को लाइक कर दीजिए। उसी के साथ सच्चे मन से कमेंट बॉक्स में जय बजरंगबली जय हो, पवन पुत्र हनुमान जी की जय जरूर लिख देना। हनुमान जी आपके सारे संकट दूर करेंगे। बेटा, तुम्हें बता दें, आने वाले अगले दिन 24 घंटे में यदि तुमने सच्चे मन से भगवान की भक्ति कर ली, सच्चे मन से भगवान को खुश कर लिया, तो तुम्हारे जीवन के सभी दुख अपने आप ही मिट जाएंगे। दोस्तों, आप में से कई लोग हमसे कहते हैं कि गुरुजी, हम तो रोजाना दो दो तीन तीन घंटे भगवान के मंदिर में रहते हैं, हम तो रोजाना इतने घंटे भगवान की पूजा पाठ करते हैं, यह करते हैं, वह करते हैं, आखिर फिर भी परमात्मा हमारी पुकार क्यों नहीं सुनते? हम इतनी पूजा पाठ करते हैं, फिर भी हमें हमारी पूजा का फल क्यों नहीं मिलता?
दोस्तों, आपको बता दें, परमात्मा कभी भी आपकी पूजा का समय या अपने पूजा में क्या चढ़ाया है, कितना खर्च किया है, ये चीज नहीं देखते हैं। भगवान हमेशा आपका भाव देखते हैं कि आपने किसी मां से पूजा करी है, आपका क्या भाव है, अपने जीवन में कभी कोई अच्छा कर्म किया है या नहीं किया है, आप लोगों की सहायता करते हैं या नहीं करते हैं। परमात्मा इन चीजों से खुश होते हैं, ना कि आपका महंगे महंगे पूजा पाठ के साधनों से। आजकल लोग भक्ति को भी एक दिखावा बना देते हैं। घर के पास में एक नहीं, दस दस शिव मंदिर है, दस दस शिवालय है, वहां पर तो लोग कभी सालों साल में एक बार भी जल चढ़ाने नहीं जाते हैं, लेकिन अपनी टिक दिखावा करने के लिए बड़े बड़े मंदिर चले जाते हैं, जैसे केदारनाथ चले गए, बद्रीनाथ चले गए। यह सब कुछ यदि दिखावा नहीं है तो क्या है? आप ही बताइए। हमारा तो बेटा बस इतना सा कहना है कि यदि मन में सच्चे भाव हो तो परमात्मा आपकी पुकार जरूर सुनेंगे, परमात्मा आपकी सारी मनोकामना जरूर पूरी करेंगे। इसीलिए हमेशा बस सच्चे मन से भगवान की भक्ति करिए, सच्चे मन से भगवान की पूजा पाठ करिए, फिर देखिएगा आपकी जीवन में भी हर वह एक खुशी आएगी जिसके आप हकदार हैं, जिन खुशियों के लिए आप सालों से तड़प रहे हैं, जो खुशियां आज तक आपको कभी मिल नहीं पाई। धीरे धीरे कर कर वह सब कुछ आपको हासिल होने लगेगा। पिता मैं तुम्हें बता दूं, आने वाले यह 24 घंटे तुम्हारे घर परिवार में किसी बात को लेकर कोई विवाद खड़ा कर सकते हैं। जी हां, परिवार में किसी छोटी मोटी बात पर कोई विवाद हो सकता है, किसी जरा सी बात पर कोई लड़ाई झगड़ा हो सकते हैं। ऐसे में आपको जितना हो सके अपनों के साथ समय बिताने का प्रयास करना चाहिए। जी हां दोस्तों, कम से कम दिन में एक समय जब आप अपनों के साथ बैठकर बातचीत करेंगे, अपनों के साथ बैठकर थोड़ा समय व्यतीत करेंगे, तो आप अपनों के सुख दुख को बड़ी आसानी से समझ पाएंगे, आप अपनों की तकलीफों को समझ पाएंगे और फिर आप देखेंगे कि आपके घर परिवार में जो मुश्किलें चल रही हैं, जो संकट चल रहे हैं, वह भी धीरे धीरे कर कर दूर होने लगेंगे। क्योंकि दोस्तों, जब हम अपनों के साथ बैठकर बात करते हैं, अपनों के साथ बैठकर समय व्यतीत करते हैं, तो हमारा मन काफी हल्का होता है और काम धंधे में, नौकरी में, व्यापार में सही से हम मन लगा सकते हैं। उसी के कारण दोस्तों, हम आपको बार बार यही बात कहते हैं कि आपको आपकी खुशियां परिवार में ही मिलेगी। आप बाहर कितना भी भटक लीजिए, जब तक परिवार के साथ खुशियां नहीं मनाओगे तब तक आपको मनचाही खुशियां, मनचाही सफलता प्राप्त नहीं हो पाएगी। साथ ही साथ दोस्तों, आने वाले अगले 24 घंटे में आपका रुका हुआ पैसा जो बहुत समय से आपको नहीं मिल पा रहा था, ऐसा पैसा भी आपको मिलने के पूरे पूरे आसार बनते हुए नजर आ रही है। तो यदि आपका धन कहीं अटका हुआ था तो आप कोशिश करिए कि आने वाले अगले दिन 24 घंटे में आप उस धन को प्राप्त कर सके। झाड़ू को कभी लांघे न, कभी पेड़ न लगाए, कभी सोफे के नीचे नहीं रखें। इन चीजों का पालन जीवन में करना होता है। यह सब शास्त्रों में लिखा गया है। आगे की वीडियो और भी गंभीर है।
आप जिन चीजों के बारे में बताएंगे उन्हें सुनकर आपके भी होश उड़ने वाले हैं, तो थोड़ा सा समय अवश्य निकाले और अंत तक जरूर देखें। अगले नंबर पर दोस्तों जो चीज आने वाली है वह है पत्नी द्वारा बचाया गया धन। देखिए, एक जो भाग्यशाली पत्नी होती है वह अपने पति के जीवन को भी सौभाग्य से भर देती है। हमारे जीवन में अगर एक ऐसी स्त्री है जो मुसीबत के समय मुसीबत से लड़ने के लिए आज से ही पैसा बचाना शुरू कर रही है, तो वास्तविकता में आप बहुत भाग्यशाली हैं, क्योंकि ऐसी पत्नी तो किस्मत वालों को मिलती है। अब आपने यहां पर गलती क्या करी आपने दोस्तों? गलती यह कर दी, आपकी पत्नी ने बुरे समय के लिए एक रुपये के बराबर करके जैसे तैसे धन जोड़ा और आपने उसे किसी और व्यक्ति को दे दिया। या मान लीजिए आपके दोस्तों को पैसों की जरूरत पड़ी, रिश्तेदारों को जरूरत पड़ी, आपके घर वालों को, ससुराल वालों को, किसी को भी जरूरत पड़ी, तो आपने क्या किया, उन्हीं पैसों को जो आपकी पत्नी ने एक एक करके बचाया था, बचत के तौर पर आने वाले समय में मुसीबत से लड़ने के लिए आपने वह पैसा बिना उनकी आज्ञा के या फिर बिना उनसे पूछे या फिर किसी भी तरह से किसी और व्यक्ति को दे दिया। ऐसा करने से मां लक्ष्मी रुष्ट हो जाती है। जुलाई के महीने में इस बात का खास ख्याल रखना, कहीं यह गलती ना हो जाए। आपकी यह गलती आपके जीवन को बहुत बड़ी मुसीबत में डाल देगी। हमारा कार्य आपको सचेत करना आपका कार्य है, सतर्क होना। अब दोस्तों, अगले नंबर पर जो चीज आती है वह है आभूषण। अब आप कहेंगे कि हम इतने पागल थोड़े ना हैं जो सोने चांदी के आभूषण किसी और को यूं ही दे देंगे। लेकिन वास्तविकता में क्या होता है, ध्यान दीजिएगा। वास्तुशास्त्र के अनुसार कभी भी किसी को अपनी पत्नी, बहन या मां के आभूषण या फिर कपड़े किसी को उधार नहीं देना चाहिए। मान लीजिए आपका कोई परम मित्र है और उसकी कोई बहन है और उसे आपकी बहन के कपड़े चाहिए तो नहीं देने चाहिए। साथ ही साथ मान लीजिए वह आभूषण मांग रहे हैं, नहीं देने चाहिए। बस दोस्तों यह उपाय करो, फिर देखिए आपके जीवन में किस प्रकार से बदलाव आने लगते हैं। दोस्तों, आने वाले हो 24 घंटे बहुत ही शानदार रहेंगे। आने वाली 24 घंटे में तुम्हें अपने स्वास्थ्य का विशेष रूप से ध्यान रखना होगा, क्योंकि दोस्तों थोड़ा शारीरिक कष्ट बताऊंगा। तुमने सुना रहा है स्वास्थ्य संबंधित कोई परेशानी हो सकती है जो आगे चलकर बहुत बड़ी बन जाएगी, इसीलिए अपने स्वास्थ्य का ध्यान रख लीजिए। साथ साथ दोस्तों मैं आपको बता देंगे, 24 घंटे में किस्मत आपको एक सपोर्ट करें, मौके देने वाली है, एक से बढ़कर एक अवसर देने वाली है। तो किस्मत को ऐसा कोई भी धोखा अपना दे, यानी कि मेहनत आपको बराबर करनी है। मेहनत करने से कभी पीछे मत करना, वरना दिक्कतें आ सकती हैं।
वैसे तो दोस्तों, यह समय आपके लिए काफी शानदार रहने वाला है। इस समय आपके द्वारा लिए गए सभी निर्णय सफलता भी दूंगा। आपको बहुत ही अच्छे बना प्राप्त होने वाले। अभी तक आपने जिन कामों में सच्चे मन से मेहनत करी थी, आपकी अभी तक जो काम बुरे नहीं हो पाए, अब आपके उन कामों में बहुत ही अच्छे परिणाम मिलने वाले हैं। आपके पास बड़ी काम अब बिना किसी रुकावट के पूरे होंगे। लेकिन बात का ध्यान रखना कि जो दुश्मन नहीं, जो आपके शत्रु कहीं उन्हें का अनुकरण भी हो, खबर नहीं लगनी चाहिए कि आपकी अपनी योजना क्या है, आपके आने वाली अगले नई प्लान्स क्या है। दोस्तों, आपके दुश्मन बिल्कुल भी नहीं चाहते क्या जीवन में आगे बढ़े, और इसलिए मैं आपको नीचे गिरने का प्रयास करेंगे और आपके ऊपर बहुत बड़ी बड़ी जान चलेंगे। तो समय रहते हैं आपको सावधान होना होगा। समय रहते हैं आपको चीजों को समझना होगा, नहीं नहीं चीजों को सिखाना होगा, वरना दोस्तों आपके जीवन में काफी ज्यादा मुश्किल है, बढ़ा सकती है, आपके जीवन में काफी ज्यादा समस्या आ सकती है। देखिए, ये जो 24 घंटे हैं, 24 घंटे में नए नए काम करने के लिए आप काफी ज्यादा प्रेरित होंगे। नए नए काम करने की आपके अंदर इच्छा है, प्रकट होगी। आप नए नए कामों को कर सके और यह बहुत ही अच्छी बात है। यह बहुत ही अच्छा समय आपके लिए है। नई नई चीजों को सीखोगे तो जीवन में आगे बढ़ाने के, तरक्की करने के नए नए अवसर आपको प्राप्त होने लगेंगे। मित्रों, 24 घंटे में परमात्मा बिल्कुल आपके साथ है। आप जो भी काम करने की सोच रहे हैं, हर एक काम में आपको बहुत अच्छी सफलता प्राप्त होगी। लेकिन मजाक इतना ध्यान रखना कि आप लालच में आकर कोई भी काम ना करें। जी हां दोस्तों, यदि अपने लालच में आकर या गलत सोच मन में रखकर कोई भी काम किया तो आपके सारे काम बिगड़ जाएंगे। इसलिए आपको अपने अंदर एक बहुत अच्छे व्यक्ति को जगाए रखना है। आपको अपने कर्म अच्छा रखना है। आपको अपनी सोच, अपनी बुद्धि अच्छी रखना है। तो आप देखेंगे धीरे धीरे करके आपके सारे नाम पूरे होने लगेंगे। और परमात्मा भी केवल उन्हीं लोगों का साथ देते हैं जो दिल से अच्छा करते हैं और सबका भला चाहते हैं। उन लोगों का कभी भी काम नहीं बिगड़ा। उन लोगों की जीवन में चाहे कितनी ही मुश्किल क्यों ना जाए, एक ना एकदम उनकी सारी मुश्किलें दूर हो ही जाती हैं। प्लान बना रहे हैं तो आपकी योजनाएं, आपके प्लान सफल साबित होते हुए नजर आएंगे। आपको अपनी योजनाओं में बहुत ही अच्छे परिणाम प्राप्त हो सकते हैं। आपके प्लान बहुत अच्छी तरीके से सरकार होते हुए नजर आ रहे हैं। लेकिन दोस्तों, आपको बता देंगे, 24 घंटे में आपके दुश्मन आपसे त्रिशूल खर्च काफी ज्यादा करवा सकते हैं। तो आपको अपने खर्चों पर थोड़ी लगाम लगाना है। सोच समझकर खर्चा करोगे तो आपके लिए बहुत बेहतर रहेगा। दोस्तों, यह 24 घंटे हंसते हंसते बीत जाएंगे और कामना या ना कामना सब बरोबर हो जाएगा। तो आपको आराम के लिए पर्याप्त समय निकालना है, क्योंकि थकान होने की संभावना है।
यह जो मौसमी बदलाव है, साथ ही चंद्रमा के आपकी राशि में स्थिति थकान हो सकती है, सर दर्द हो सकता है, कमर दर्द हो सकता है, जॉइंट पेन होने की संभावनाएं बन रही है, तो आपको सतर्क रहना होगा, सावधान रहना होगा और हो सके तो अगर दर्द की बहुत समस्या है, काफी समय से आपको पेन हो रहा है, तो आप हनुमान चालीसा का पाठ करना शुरू करिए। रोजाना दिन में एक बार मंदिर जाइए, हनुमान चालीसा का पाठ करिए, बहुत अच्छे परिणाम प्राप्त होना शुरू हो जाएंगे। साथ ही साथ दोस्तों, किस्मत तो आपकी बहुत शानदार है, किस्मत बहुत बढ़िया है, चिंता की कोई बात नहीं है, लेकिन भाग्य के सितारे तभी बुलंद होंगे जब आप अच्छी दिशा की ओर आगे बढ़ेंगे, यानी बुरे काम नहीं करने हैं, सट्टेबाजी से बचना है, जुए से बचना है, मांस मदिरा से बचना है। लोग बजरंगबली की भक्ति करते हैं और मांस मदिरा का भी सेवन करते हैं, यह गलत है। दोस्तों, यदि आप बजरंगबली के भक्त हैं तो आप मांस मदिरा से दूर रहिए, क्योंकि दोस्तों ऐसे लोगों को बजरंगबली का भक्त नहीं कहा जाता। तो जिंदगी में भगवत कृपा पाना है तो मांस मदिरा से दूर रहना होगा। बात अगर प्रेम राशिफल की करें, जिसका सभी को इंतजार था, तो संभावना यह है कि पति पत्नी के बीच किसी तीसरे की बात को लेकर के लड़ाई झगड़ा हो सकता है, तनाव निर्मित हो सकता है। मान लीजिए कि आपको किसी ने कुछ कहा अपने जीवन साथी के बारे में, तो उसकी बात पर यकीन नहीं करना है, या आपके जीवन साथी को कोई आपके बारे में बताता है तो यह आपके बीच में अंडरस्टैंडिंग होनी चाहिए कि वह आप पर भरोसा करें। तो एक ऐसा भरोसा बनाकर चलिए कि कोई आग लगाने की कोशिश भी करे तो आग नहीं लगा पाए। इतना ध्यान रखिएगा, क्योंकि अब बहुत मनमानी हो चुकी है। अब रिश्तों में संयम की जरूरत है, अब रिश्तों में भरोसे की जरूरत है। अगर आप प्रेम संबंधों में हो तो आपको बस कुल मिलाकर के अपने साथी को समय देना है, लेकिन अपने प्रेम संबंधों के बारे में, अपने रिलेशनशिप के बारे में दुनिया को चीख चीख कर बताना नहीं है। जितना हो सके प्राइवेट रखना है। यह हम आपको खास सलाह दे रहे हैं। जी हां दोस्तों, साथ ही आपको बता दें, अपनी बातों को पेट में छुपाना सीखें। आप दोस्तों अपनी बातों को छुपा नहीं पाते, आप अपनी बातों का ढिंढोरा पूरे गांव में समय से पहले पीट देते हैं और यही दोस्तों आपकी सबसे बड़ी बेवकूफी साबित हो जाती है। अब दोस्तों, इन दस दिनों में इस बात का आपको विशेष रूप से ध्यान रखना होगा कि आप जितना हो सके, जितना अधिक हो सके, अपनी बातों को अपने राजा को गुप्त रखना सीखिए, उसी में आपकी भलाई है। देखिए, हर एक समाज में एक दूसरे के साथ सुख दुख बांटने की परंपरा होती है। कई हमारे करीबी के घर में जब किसी चीज की कमी हो जाती है तो काम पड़ोसी से ही बनता है। उन्हें जब कोई कमी लगती है तो वह तत्काल में आपके घर मांगने आ जाते हैं और आप क्या करते हैं, बिना सोचे समझे उन्हें वह चीज दे देते हैं।
लेकिन वास्तुशास्त्र के अनुसार घर में मौजूद कुछ चीजों को कभी किसी को नहीं देना चाहिए और यह चीज यदि आपने किसी और को दे दी तो जिंदगी भर आपके घर में मुसीबतें रहेगी, पड़ोसी के यहां नहीं। क्योंकि ऐसा करने से घर की बरकत, सुख, शांति, समृद्धि, वैभव सभी चीजें उस व्यक्ति के घर चली जाती हैं। देखिए, हम उस व्यक्ति से जलते नहीं हैं, लेकिन कोई और अकारण ही आपके घर आता है और आपके लक्ष्मी को साथ लेकर चला जाता है। यह बहुत बड़े दुर्भाग्य की बात है। तो अब हम आपको बताने जा रहे रही हैं कि आखिर वो चीज कौन सी है। जरा कान लगाकर सुनिएगा। सबसे पहले नंबर पर जो चीज आती है, जो चीज रसोई घर से जुड़ी होती है, क्योंकि दोस्तों रसोई घर से जुड़ी हुई चीजों को सीधे भाग्य के साथ जोड़ा जाता है। आपको रसोई में रखी कुछ खास चीजों को किसी भी दूसरे इंसान को नहीं देना है, जिसे तवा हो गया, बेलन हो गया, चिमटा हो गया या जो अन्य खाद्य सामग्री होती है वह तो आप जरूरतमंदों को दे सकते हैं, लेकिन नमक का ध्यान रखना है। शाम के समय किसी को भी अपने घर का नमक नहीं देना है। और तीन चीज बताई है, तवा, चिमटा और बेलन। इन चीजों को अगर आप किसी और को देते हैं तो यकीन मानिए मां अन्नपूर्णा आपसे नाराज हो जाती है। इसी के साथ मां लक्ष्मी भी घर पर छोड़ जाती है। कोशिश आपको यही करनी है, जिस भी चीज से आप रोटी बना रहे हैं, जिस भी चीज से आपकी रोटी पक रही है, रोटी का निर्माण हो रहा है, उस चीज को आप बिल्कुल भी किसी को न दें, चाहे कोई आपके सामने नाक रगड़े, हाथ पैर जोड़े या किसी भी प्रकार का दबाव बनाए। अगले नंबर पर जो चीज है दोस्तों, वह है झाड़ू। वास्तुशास्त्र के अनुसार झाड़ू में मां लक्ष्मी का वास होता है। झाड़ू घर की दरिद्रता को हटाने के साथ साथ घर में सुख, समृद्धि और खुशियां लाती है। इसीलिए झाड़ू को कभी किसी को नहीं देना चाहिए, क्योंकि झाड़ू के साथ मां लक्ष्मी भी उस व्यक्ति के घर चली जाती है। कई बार मान लीजिए आपके पड़ोसी नए नए आपके पड़ोस में रहने आए हैं, उन्होंने अभी तक सामान शिफ्ट नहीं किया है, तो वे आपके घर आ जाते हैं कि कुछ समय के लिए झाड़ू दे दीजिए ताकि हम हमारे घर की थोड़ी साफ सफाई कर देते हैं। और आप भी बड़प्पन दिखाते हैं कि पड़ोसी ही पड़ोसी के काम आता है और आप।